हेलो फ्रेंद्स कैसे हैं आप आप सब बहुत अच्छी होंगी तो चलिए आज हम बनाते हैं कम तेल में बनाये जाने वालर टिफिन का हेल्दी नाश्ता जो कि है बेसन ब्रेड टोस्ट यह सिर्फ 10 मिनुट्स में रेडी हो जाता है लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर की ओर में घ्रने मिक्स हो गया अब इसमें नमक में चमशाल्वा एड़ करेंगे सबसे पहले वन टेहबल स्पून अच़वाईन को अच्छे से प्रश्च करकेब आइस में आड़ करेंगे उसके बाद गाल एक देहल ऑन नमकमचमसाल्वा मश साल डालेंगे धूसका बाद में हल्दी डालेंगे 1 टी स्पून रेक चिली पाउडर डालेंगे और वन टेबल स्पून अमचूर पाउडर डालेंगे यह हमारी लो आयल रेसिपी में बना रही हूं आप भी जरू ट्राइए करेंगे चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा पास में बैल आइकन का बटन है उसे दबाईएगा ताकि आने मली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके यह देखिए बेसन में सारे मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इने बनाना स्टार्ट करेंगे यह देखिए यह ब्रेट की स्लाइजेस म और इसके उपर हलके हाथ से इसे उठाके रख देंगे और इसको दो से ती मिनट के लिए एक साइड को सीखना देएगी जब वो लाइट ब्रॉण हुझेगी तो फिर साइड चेंज करेंगे बन मिनट के अरून हो गया है अब हम चेक करते हैं हमारी साइड सीख ड़ने और यह उसको हम चेंज करेंगे दिखिए कितने अच्छे से सीख चुका है अग ऐसे दूसरी साइड को सेखेंगे हैं लो ऑयल ब्रेट है हमारी हमारी अब इसे प्लेट में निकाल लें ऐसे हमने ले लिये इसको डिप किया बीच में और हल्के हाथ से चुछ जाएगे यह हमारी low oil ब्रट जो रेडी होरी है क्योंकि सिर्फ 1 टेबल स्पून और यूज ती है इसमें एक अलग से नाशता भी है, healthy भी है और low oil भी है यहीं ब्रट बिल्कुल बनके रेडी हैं और अब देख सकते हैं बिल्कुल भी oil नहीं आ रहा है आप भी इस recipe को ज़रूर घर पर try कीजिएगा और बताएगा आपकी recipe कैसी बनकिया है I hope आप वीडियो को share भी करेंगे like भी करेंगे और comments में बताएंगे की recipe कैसी लगी आपको Thank you